Hello to all my divine soul family. आज का जो विषय है वो यही है कि ये जो twinflame journey ये हमें क्यों मिले। एक्चुअली ऐसे सब्जेक्ट्स पे मैंने पहले भी काफ़ी वीडियोस बनाए हैं, लेकिन बहुत नए नए सवाल आते हैं, न्यू न्यू इंक्वायरीज आते हैं, जिसके कारण मैं फिर से इसको थोड़ा अच्छे से एक्सप्लेन कर दूँ। देखिए, ये जर्नी हमें ऑल ऑफ सडन मिलती है, राइट? बहुत सारे एंजाइटी, बहुत सारे डिप्रेशन, बहुत सारे परेशानी जब अंतिम स्तर पर पहुंच जाते हैं, उसके बाद हमें समझ में आता है कि हम एक अजीबी दुनिया में अजीबी लाइफ लीड कर रहे हैं। एंड तब शुरू होती है हमारी जागृति, अवेकनिंग। कुछ झटका लग सकता है, कुछ भी सिचुएशन होते हैं और हमारी जागृति शुरू हो जाती है। तो या तो कार्मिक पार्टनर्स के थ्रू या तो twinflame के थ्रू, यानी आपके अदर हाफ के थ्रू, ये सारे सिचुएशंस हमारे लाइफ में आते हैं। फिर हम सीख जाते हैं, उलझते हैं, परेशान होते हैं, फिर धीरे-धीरे सुलझते भी हैं, क्योंकि हम डिवाइन से कनेक्ट हो जाते हैं। तो अब जिन सिस्टर्स को अभी भी टेंशन है, अभी भी परेशानी है, उन सब के लिए यही कहना है, आपको जर्नी को अच्छे से समझना है। अगर आप इस जर्नी को सिर्फ एक रोमांटिक रिलेशन या आशिकी या प्यार समझ रहे हो तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। एक बहुत सीरियस रिलेशनशिप है twinflame रिलेशन। आपके आत्मा, आपके अदर हाफ, आपके सोल बट के दो शरीर में होते हैं। आप दोनों सोल लेवल से एक ही हो, अलग-अलग नहीं हो, शिव शक्ति हो, स्वरूप हो। तो आप थ्री डी वर्ल्ड में आके जब दूसरों के रिलेशनशिप देख के प्रभावित होते हो और अपने रिलेशनशिप को उसके साथ कंपेयर करते हो और गलतफहमी में आते हो कि अभी हमारी शादी हो जानी चाहिए, अभी वो किसी के साथ भी है उसे छोड़ के आ जाना चाहिए, हर हमें एक दूसरे का हो जाना चाहिए। मैं मानती हूँ प्यार बहुत डीपेस्ट होते हैं, बहुत स्ट्रांग होते हैं, बहुत तकलीफ होते हैं अपने अदर हाफ को छोड़ के रहना, लेकिन जर्नी का मतलब ऐसा नहीं है। जर्नी का मतलब है हर कर्तव्य को निभा के, हर कर्म बंधन से रिलीज पाके अपने अदर हाफ से एटर्नली मिल जाना। तो जो एटर्नली मिलने के लिए सही प्रोसेस को फॉलो करके आगे बढ़ रहे हो, वो तो निश्चित आगे बढ़ोगे, वो तो निश्चित सफलता पाओगे, वो तो अवश्य अपने अदर हब से कंप्लीट मर्ज होके एक हो जाओगे। एंड एक हो जाने का मतलब एटर्नल लव, जैसे श्री राधा कृष्ण, जैसे शिव शक्ति। लेकिन ये प्रोसेस इतना आसान तो नहीं है ना। और आप थ्री डी वर्ल्ड के लाइफ को देख के कभी इधर कभी उधर, कभी इधर कभी उधर करते रहोगे तो आप ट्रांसफॉर्मेशन के जर्नी को कैसे complete करोगे? ये तो इल्ली बनी तितली की जर्नी है, तो आपको तो पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म होना है। अभी भी आपके अंदर ऊन्स है, अभी भी आप कंपेयर कर रहे हो डीएम के वाइफ के साथ कि डीएम उनके वाइफ के साथ खुश है, मेरे पास नहीं आते। ऐसे ऐसे सिचुएशन अगर आपके माइंड में आ रहे हैं, you need to do inner work, strong inner work करना पड़ेगा आपको, बिकॉज अभी भी ऊन्स भरे हैं आप ही के अंदर, आप ट्रांसफॉर्म नहीं हुए हो, ठीक है। बिकॉज कंपेयर करने की एनर्जी आ रही है, फिर जेलसी आ रही है, गुस्सा आ रहा है, दुख आ रहा है, तो आप कहाँ से क्लीन हो पाए हो? नहीं हो पाए ना। इन सारे चीज़ों से ऊपर उठना ही इस जर्नी का मकसद है, ज़रूरत है, नियम है, उचित है। इसीलिए इस जर्नी को कम्प्लीटली समझे, प्रोसेस को समझे। उतर चढ़ाव आते रहेंगे, लाइफ है, थ्री डी वर्ल्ड है, जन्म लिए हैं, बहुत सारे कर्म करने के लिए ही आए हैं, कर्तव्य को पूरा करना है, हर कर्म को अच्छे से निपुणता के साथ पूरा करना है। कठिन है, बहुत कठिन समस्याएं आते हैं, डिवाइन साथ है, सब कुछ होने के बावजूद भी बहुत सारे परेशानी आते हैं। लेकिन अगर हम डेली अपने आप पे मनन चिंतन करें, मेडिटेशन प्रैक्टिस करें, शांत रहे, तो ये सारे जो नेगेटिविटी, अटैक्स, लोग, ये सब जो हमें परेशान करने आते हैं, धीरे धीरे कट जाते हैं, धीरे धीरे निकल जाते हैं। लेकिन इन्हें अट्रैक्ट भी तो हम ही कर रहे होते हैं, क्योंकि हम ऐसे थॉट्स रखते हैं। जैसे जैसे हम अपने थॉट्स को परिवर्तित कर देते हैं, जैसे जैसे हम हायर सेल्फ के साथ कनेक्ट हो जाते हैं, जैसे जैसे हम अपने मिशन पर और अपने काम पे ध्यान दे देते हैं, वैसे वैसे ये लोग हमसे दूर जाते हैं। जो लोग आपके बुराई करते हैं, गलत व्यवहार करते हैं, आपके ऊपर जेलेसी रखते हैं, उनसे धीरे धीरे कट हो जाओ, दिल से माफ़ कर दो और मुँह से बात करने की भी ज़रूरत नहीं है। एनर्जी एक्सचेंज करना ही क्यों है जब आपको पता है सामने वाले आप पे जलन रखते हैं। आप जलन मत रखो, आप फ्रेश करो अपने आप को। तो twinflame journey बहुत डिफ़िकल्ट है और बहुत आसान भी है। कब आसान होते हैं? जब आप ट्रांसफॉर्म हो जाते हो, डिवाइन से कम्प्लीटली कनेक्टेड हो जाते हो। तो ये प्रोसेस है और ये इतना आसान नहीं है। प्रोसेस को आपको पूरी तरह से सीखना पड़ेगा, जानना पड़ेगा। इसीलिए हम Gurukul चलाते हैं, डांस क्लासेस देते हैं ताकि ब्लॉकेजेस दूर हो, और भी मास्टर्स कुछ भी क्लासेस रखते हैं आपके भले के लिए। तो आप ये सब सीखते जाओ, आगे बढ़ते जाओ, प्रोसेस के साथ चलो। अगर आप अपने हिसाब से चलोगे, अपने मनमानी करोगे, दस जगह सुन के भटक जाओगे, दस लोगों के लव स्टोरी सुन के आप अपने आप को कंपेयर करने लगोगे और सोचोगे क्यों हमारी ज़िंदगी इतनी ब्यूटीफुल नहीं हो रहा है, कब होगा। तो ये हो गया आपकी एक्सपेक्टेशन भी बढ़ेगा और बहुत आपको पेशेंस नहीं दिख रहा है। यहाँ पे दिख रहा है आपको बहुत अर्जी है, जल्दी हो, जल्दी हो, जल्दी हो, तब आप होते हो दुखी, क्योंकि जल्दी होने वाला प्रोसेस नहीं है। आपको कंप्लीट क्लीन करना है खुद को, यही इसका मकसद है। अगर आप डिवाइन जैसे नहीं बन पाओगे, फाइव डी में आप कंप्लीट विराज नहीं करोगे, आप थ्री डी और फाइव डी के बीच में फंसे रहोगे, दोनों को मिला के इक्वली बैलेंस करके नहीं चल पाओगे, तो ये जर्नी में आप बहुत पीछे हो। आपको बहुत आगे बढ़ना है, क्योंकि सबका जर्नी एक जैसे नहीं है। जैसे हर एक स्टूडेंट स्कूल में एक जैसे नहीं होते हैं, वैसे ये जर्नी पर भी हर एक स्टूडेंट एक जैसे नहीं है। लेकिन आपको सीखना तो पड़ेगा। टेंथ एग्ज़ाम क्लियर करना जैसे तो काम करना ही पड़ेगा इस जर्नी में। टेंथ एग्ज़ाम हर स्टूडेंट को क्लियर करना ही पड़ता है ना, तब जाके वो ट्वेल्थ के लिए तैयारी कर पाते हैं। तो ये समझ लीजिए, स्कूल में चाहे जैसा भी हो, इस जर्नी में आपको टेंथ एग्ज़ाम तो पास करना ही है, यानी ट्रांसफॉर्म आपको कम्प्लीटली करना ही है। अगर आप गलतफहमी में रहते हो कि डीएम कब आएगा, डीएम क्यों नहीं आ रहा है, उसका रियूनियन हो गया, मेरा क्यों नहीं हो रहा है, वो इतने परेशान रहते हैं, जो भी है आपके कष्ट, जो भी आपके प्रश्न हैं, जो भी आपके सिचुएशन है, आपको समझना है कि डीएम तभी आएंगे जब आप कम्प्लीटली क्लीन हो जाओगे, जब आपको डीएम की आवश्यकता नहीं होंगे। तो जर्नी को समझे, अच्छे से इनर वर्क करें, पूरी तरह से खुद को डिवाइन से मर्ज करें, अपने आप को हायर सेल्फ से कनेक्ट करें। ये डिवाइन जर्नी है, इसे उसी तरह से कीजिए। आपके गुरु से या गाइड से सजेशन लीजिए, फॉलो कीजिए पथ को, तब जाके आप सीख पाओगे। अगर आप दस चैनल देख के अपने हिसाब से करोगे और नहीं सीख पा रहे हो, नहीं प्रोग्रेस हो रहा है, तो सावधान हो जाए, आपको बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है। तो thank you so much. आशा करती हूँ ये वीडियो बहुत सारे सिस्टर्स को हेल्प करेगा समझने के लिए। बाकी फिर मिलते हैं नेक्स्ट कुछ बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ। Thank you so much, love you all, God bless you all.